दोस्तों आज के वीडियो में आपको बताऊंगा किस तरीके से आप नए नए काम करके, नए नए बिजनेस स्टार्ट करके अपने जीवन को अच्छे तरीके से चला सकते हो। या क्योंकि आपने civil engineering कर रखी है, आपने मैकेनिकल इंजीनियरिंग कर रखी है और अभी भी आप जॉबलेस हो या जॉब कर रहे हो उसमें ज्यादा आपको प्रगति नहीं मिल रही, ज्यादा आपको ग्रोथ नहीं मिल रहा है। So how can we grow in your life, like whatever you doing, कुछ भी आप कर रहे हो तो उसमें किस तरीके से ग्रो करो, इसके बारे में वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए जिसके आप जिससे आपको पूरी तरीके से समझ में आ जाए। और चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Hello friends, once again welcome back in my YouTube channel. दोस्तों मैं हूं Akash Pandey और आप देख रहे हैं Unique Civil यानी मेक योरसेल्फ यूनिक। दोस्तों जिस तरीके से आप देख रहे हो मार्केट में किस तरीके से जॉब की प्रॉब्लम्स हो रही है और गवर्नमेंट जॉब के लिए आप अप्लाई कर रहे हो, एक पोजीशन के लिए लाखों लोगों ने लाइन लगा रखा है और उसमें भी आरक्षण और भी तरह तरह के प्रॉब्लम्स जो है उसकी वजह से क्या हो रहा है, जॉब लगने में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है। ऐसे में हम युवाओं को रोजगार नए नए तरीके के इकट्ठे करने पड़ेंगे, नए नए तरीके से क्रिएट करने पड़ेंगे। किस तरीके का रोजगार हम क्रिएट कर सकते हैं, आप थोड़ा सा अगर सोचोगे तो आपको समझ आएगा कि अगर आपके पास कोई स्किल है, जैसे कि मैं कल ही एक क्लास में डिस्कस कर रहा था कि अगर हमें कुछ लाइक कुछ फ्रेशर थे, लाइक एटीन या नाइनटीन पास आउट बच्चे थे, उनसे मैंने पूछा what is your salary expectation, they said twenty five thousand, कुछ लोगों ने बोला थर्टी थाउजेंड, कुछ लोगों ने बोला ट्वेंटी फाइव, कुछ लोगों ने ट्वेंटी, कुछ लोगों ने फिफ्टीन, इस तरीके से लोगों ने बताया। तो मेरे मैंने उनसे पूछा कि आप फिफ्टीन थाउजेंड लोगे, आप ट्वेंटी थाउजेंड लोगे, तो उन्होंने बोला यस। तो मैंने उनको एक स्टोरी सुनाई, वो स्टोरी मैं आपको भी सुनाने सुनाने वाला हूँ। दोस्तों मैंने उनसे बोला कि सपोज आपको एक कुक हायर करना है, कुक जो खाना बनाता है, एंड सपोज कुक की एक स्टैंडर्ड सैलरी है that is ten thousand, और अगर मैं एज अ कुक आ रहा हूँ आपके पास, but I know only how to cut the vegetables, मुझे पोछा लगाना नहीं आता, I don't know how to clean the pots, I don't know how to cook the like any food, और मुझे सिर्फ वेजिटेबल काटना आता है, तो आप मुझे कितना पैसा दोगे? तो their answer was one thousand, two thousand. I said standard salary is ten thousand, why are going to give me ten thousand, sorry two thousand and one thousand? तो उन्होंने बोला कि सर आपको अभी केवल वेजिटेबल काटना आ रहा है। तो मैंने बोला यही तो आपका आंसर है, you are fresher, you don't know how to do the works and your expectation is like you want minimum twenty-five, you want minimum ten thousand, uh, like twenty thousand, minimum fifteen thousand. किस चीज के लिए कंपनी देगी if you don't have a skill? अगर आपके पास स्किल नहीं है तो कंपनी नहीं देगी। तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको नए नए स्किल्स ऐड करने पड़ेंगे खुद के अंदर। कोई भी एक स्किल पहले ऐड करो, उसको इतने एक्सपर्ट लेवल पर जाओ कि वो स्किल वहां पे डेवलप इस तरीके से हो जाए कि उत्तम कोटि यानी मैक्सिमम पे पहुंच जाए वो मैक्सिमम पे। जैसे कि आपने कौन कौन से स्किल को सीख सकते हो, आप autocad सीख सकते हो जो civil engineering में सबसे बेसिक टूल है, इसकी जरूरत पड़ती पड़ती है। आप सीख सकते हो किस तरीके से साइट पे काम करवाया जाता है, साइट सुपरविजन सीख सकते हो।
आप सीख सकते हो किस तरीके से लेबलिंग करनी होती है, आप सीख सकते सकते हो कि किस तरीके से टोटल स्टेशन चलाया जाता है, आप सीख सकते हो किस तरीके से एस्टिमेशन किया जाता है, आप सीख सकते हो किस तरीके से स्ट्रक्चर की डिजाइन मैनुअली कर सकते हैं। आप स्टैट प्रो सीख सकते हो, आप ईटैप सीख सकते हो, आप सैप सीख सकते हो, आप टेगला सीख सकते हो, आप रेविट सीख सकते हो। ये सारे नंबर ऑफ स्किल्स हैं। आप किसी एक स्किल में परफेक्ट होके दिखाइए, डेफिनेटली आप कहीं ना कहीं अच्छे पोजीशन पर पहुंचेंगे। और आप अपना काम भी अगर स्टार्ट कर रहे हैं तो पहले आप अकेले होंगे और फिर पीछे देखेंगे तो आपके पीछे लाइन लगी होगी बहुत सारे लोगों की। क्यों? क्योंकि आप सफल हो चुके हो अपने एक स्किल पे। उसके बाद आप दूसरे स्किल को डेवलप करो, फिर तीसरे को, फिर चौथे को। आप एम एस पी सीख सकते हो, माइक्रोसॉफ्ट प्रोजेक्ट, उससे आप प्रोजेक्ट मैनेजमेंट अच्छी तरीके से कर सकते हो। आप प्राइमवेरा सीख सकते हो अच्छे तरीके से, उससे भी आप करियर में ग्रोथ पा सकते हो। आपके पास स्किल की लाइन लगी हुई है आज के, जब से जब से आप समझ सकते हो सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री ग्रो किया है, बहुत ढेर सारे सॉफ्टवेयर हैं। आप सिविल थ्री डी सीख सकते हो, आप बहुत अच्छे सर्वेयर बन सकते हो सिविल थ्री डी के थ्रू कंटूरिंग करके। आप किसी एक सब्जेक्ट में एक्सपर्ट बन सकते हो कि इस तरीके से हम इस सब्जेक्ट को कर सकते हैं। आपने civil engineering सीखा है, आपको कंटेंट लिखना बड़ा अच्छा लगता है, आप खुद की एक ब्लॉग बना सकते हो। ब्लॉग बना के देखा होगा आपने W W W dot unique civil dot com मेरा है, उसमें मैं ब्लॉग लिखता हूँ डेली डेली। अभी उसमें ग्राफ काफी हद तक बढ़ रहा है और धीरे धीरे मुझे लगता है कुछ ही दिनों उसके ऊपर भी ऐड लगने लगेंगे। तो एक ब्लॉगिंग कर सकते हो, थोड़ा सा कुछ नहीं करना है, ब्लॉगिंग आज के टाइम में बहुत आसान है। यूट्यूब पर सीखो how to do the blog और लिखना स्टार्ट कर दो। और अगर आपके कंटेंट में पावर होगा तो आप वहां से भी ग्रो कर सकते हो। बहुत से लोगों ने ऐप बना रखे हैं और ऐप में अच्छे अच्छे क्वेश्चन, क्योंकि उनको civil engineering का नॉलेज तो है ही, किसी मित्र से या खुद ही ऐप बनाना सीख लिया और एक ऐप लॉन्च कर दिया, twenty four dollar near about लगता है, एक बार लगा दिया। अब वो क्या कर रहा है, ऐप को डेवलप कर रहा है, ऐप में गेट के क्वेश्चंस लगा रहा है, ऐसे सी जे ई के क्वेश्चन डाल रहा है, autocad के क्वेश्चन डाल रहा है और उस पर ऐड लगा लगा के अर्निंग का नया नया स्रोत डेवलप कर रहा है। इस तरीके से हमको थोड़ा हट के जाना पड़ेगा। आप सीधे सीधे जाओगे एज ए civil engineer तो आप टकराओगे बार बार। आप सीधे सीधे मत जाओ क्योंकि सीधे सीधे बहुत ट्रैफिक हो चुका है। आप थोड़ा सा कट मार के जाओ। अगर मैं अपनी स्टोरी बनाऊं तो मैं भी कुछ हद तक कट के ही जा रहा हूं। मैं बुक राइटिंग पे फोकस कर रहा हूं, मैं आपके लिए नए नए वीडियोस तैयार करने के लिए फोकस कर रहा हूं, मैं स्ट्रक्चर पे भी काम करके लर्निंग भी ले रहा हूं, मैं साथ ही साथ आप लोगों को टीच करके नॉलेज भी गेन कर रहा हूं। तो मैंने भी थोड़ा सा हट के ही अपने आप अपने करियर को बनाने की कोशिश की है। क्यों? क्योंकि लास्ट में सबका एम क्या है? सबका एम मनी है। आप बोलोगे नहीं सर मुझे सीखना है, बिल्कुल भी नहीं। सीखने के बाद क्या चाहते हो आप? सीखने के बाद मनी चाहते हो। सबको सबको पैसा चाहिए। पैसा अगर नहीं चाहिए हो तो बता देना यार, अगर आपको फ्री में ज्यादा शौक हो, मुझे नहीं लगता है आपको शौक सबको है, बट पेट नहीं भरेगा तो शौक आपके खत्म हो जाएंगे, आपकी हॉबीज खत्म हो जाएंगे। नहीं तो मेरा भी शौक है राइटिंग करना, मेरा भी शौक है राइटर बनना, मेरा भी शौक है कवि बनना, पर नहीं बन पा रहा हूँ क्योंकि अभी मुझे जिस चीज़ में ज़्यादा नॉलेज है वो है civil engineering. तो अभी मुझे अर्निंग का स्रोत यही है, तो मुझे इस पे ही ग्रो करना पड़ेगा नए नए तरीके से। उसमें मैं राइटिंग लेके आ रहा हूँ किसी न किसी तरीके से ऐड करके, धीरे धीरे मैं अपने मंजिल पर पहुंचूंगा। बट अभी टारगेट क्या है? मनी।
और वो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बिना तो आपका दिमाग ही नहीं चलेगा। आपको ही पता है, आपने इंजीनियरिंग अगर कंप्लीट किया है तो आप सोच रहे होंगे अभी आप इंजीनियरिंग में हो तो क्या कर सकते हो, आपके लिए बड़ा ही अच्छा अवसर है। आप अभी इंजीनियरिंग में हो, आप सब्जेक्ट्स पढ़ रहे हो, उसकी ब्लॉगिंग करना स्टार्ट कर दो, उसके बारे में लिखना स्टार्ट कर दो गूगल पे। बहुत आसान है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, सिर्फ ब्लॉग पे जाना और लिखना है। वहां पे आप अपने नए नए, जैसे आपने सो में पढ़ा है सेफ्टी पी एम डी, उसके कॉन्सेप्ट्स को लिखना स्टार्ट कर दो। धीरे धीरे अगर अभी से आपने एक साल तक लिखना स्टार्ट कर दिया, इतना ट्रैफिक आ जाएगा एक साल में, आपके पास कंटेंट पर्याप्त हो जाएगा, इतना कंटेंट आ जाएगा कि आपके पास एक तो ऑप्शन खुला रहेगा, चलो भाई अपने पास एक बैकअप है, one dollar two dollar three dollar तो आ ही रहा है। उसके बाद दूसरा आप धीरे धीरे डेवलप करते रहो। आप अगर इंजीनियरिंग कॉलेज में तो यार आपके पास तो बहुत ही ढेर सारे अवसर हैं, आपके पास अभी टाइम है, ऐप डेवलपमेंट सीख लो ना, कुछ नहीं रहता। आप ये मत सोचो कि वो एक I T का सॉफ्टवेयर, बिल्कुल भी नहीं। That is what you are going to use your civil engineering in that Android development. मैं सीख रहा हूँ कि किस तरीके से वहां पे कर सकते हैं, मैं सीख रहा हूँ किस तरीके से पी एच पी सीख के अपनी अच्छी अच्छी वेबसाइट्स क्रिएट कर सकते हैं। क्यों? वेबसाइट पे मैं civil engineering के कंटेंट अच्छे अच्छे प्रोवाइड कर सकता हूँ आपको। तो क्या हुआ, मैंने सिविल को I T से जोड़ दिया, इंटरकनेक्टेड किया और धीरे धीरे ग्रोथ होगा। इसके बाद मैं एस ई ओ सीख लूंगा, किस तरीके से आपको डेवलप करना है इस चीज को, मतलब कि वेबसाइट की रैंकिंग किस तरीके से लानी है वो भी आपके सामने आ जाएगी। तो अपने को मल्टीपल स्किल्स पे फोकस करना पड़ेगा। आज की गवर्नमेंट से आप भरोसा मत करो, गवर्नमेंट सिर्फ और सिर्फ आपको बहका रही है। आप देख रहे हो किस तरीके से बहका रही है, आपको मेन मुद्दे पे आपसे बात ही नहीं करती है। जी डी पी गिर रहा है कहीं दिखाती ही नहीं है, सब अच्छा है, सब चंगा है, किस तरीके से लोग बोल रहे हैं आपको ही पता है। तो आज के टाइम में सिर्फ और सिर्फ रोजगार हमें खुद पैदा करना पड़ेगा, खुद से स्किल ऐड करना पड़ेगा। अब ये विचार करो कि कौन से स्किल के बारे में आप अच्छी तरीके से जानते हो या जानना चाहते हो। नीचे कमेंट करना कि मुझे सर ये स्किल बहुत अच्छे से आती है या मुझे ये स्किल सीखनी है, प्लीज इसके बारे में डीप नॉलेज दो। क्योंकि अब सारी स्किल के बारे में एक ही वीडियो में डिस्कस करूंगा तो वीडियो बहुत बड़ी बन जाएगी और वो यूट्यूब के पॉलिसीज के हिसाब से अच्छी नहीं होती है। तो मैं चाहूंगा कि आप नीचे कमेंट करो कि आपको कौन से स्किल के बारे में डीप नॉलेज चाहिए। डेफिनेटली मैं आपको बताऊंगा उसके बारे में, आपके नए नए अवसर वहां पे बनते जाएंगे कि अच्छा मैं इस तरीके से कर सकता हूं, मैं इस तरीके से कर सकता हूं। हमारे वीडियोस कैसे आपको लग रहे हैं, मैं आपको प्रॉपर गाइड करने के लिए हमेशा आता रहता हूँ। आप देखते होंगे डेली हमारा इवनिंग में फाइव ओ क्लॉक पे वीडियो आता है। इतनी मेहनत कर रहा हूँ, लेकिन मेहनत का भी बहुत ज़्यादा लाइक मैंने देखा कुछ लोग बहुत अच्छे से नवीन हैं और कुछ लोग हैं जो शेयर कर रहे हैं बहुत ज़्यादा। तो आप लोगों को ही प्रोत्साहन से ही मैं इतना कर पा रहा हूँ। ऐसा नहीं कि हमारे करोड़ों व्यू आ रहे हैं, चाहिए भी नहीं करोड़ों व्यू। हम चाहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा civil engineering कम्युनिटी हमारे साथ जुड़ी रहे, जिससे कि हम उनके साथ जो भी हमारे पास नॉलेज है हम साझा करते रहें। साथ ही साथ आपके क्वेश्चंस, जब आप क्वेश्चन पूछते हो प्लीज आप कमेंट करके क्वेश्चन जरूर पूछा करो, क्योंकि जब मैं वीडियो बनाने बैठता हूं तो बिलीव करिए हमारे माइंड में कुछ नहीं रहता है, सिर्फ आपके नोटिफिकेशंस रहते हैं। ओके इन इसको ये बच्चे को ये चाहिए, इसको ये चाहिए, इसको ये चाहिए, उसके हिसाब से ही मैं वीडियो क्रिएट करता हूँ। तो अगर आप लोग क्वेश्चन नहीं पूछेंगे तो मेरे को आइडिया नहीं लगेगा और मुझे आइडिया नहीं लगेगा तो मैं आपके सामने प्रेजेंट नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि मैं जो प्रेजेंट करूंगा उसकी जरूरत आपको है कि नहीं ये कैसे पता चलेगा।
क्योंकि अगर मैं आपको आर सी सी पढ़ा रहा हूं, सपोज आपको आर सी सी आ रहा है तो मैं क्यों पढ़ाऊंगा आर सी सी? मैं आपको पढ़ा रहा हूं हाइड्रोलिक्स, आपको डिजाइन में जॉब चाहिए तो मैं हाइड्रोलिक्स आपको क्यों पढ़ाऊं? मैं आपको इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग पढ़ाऊं, किसी काम का नहीं आपके लिए। अगर आप इन्वायरमेंटल में नहीं जाना चाहते हो तो नीचे कमेंट करके अपने क्वेश्चंस जरूर प्रेजेंट किया करो कि सर मुझे इस क्वेश्चन के बारे में बताइए, इसके बारे में बताइए, और हम तो कोशिश करते हैं कि आप तक पहुंचाते रहें। बट आपसे एक छोटी सी गुरु दक्षिणा कर लो या फीस कर लो, जो भी कर लो, एक लाइक करना है और एक शेयर करना है, कम से कम दो ग्रुप में। नहीं करना चाहते हो ग्रुप पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप क्या कर सकते हो, आप अपने व्हाट्सएप पे एक स्टेटस चार पांच अपनी सेल्फी का तो लगाते ही होगे, इसका भी एक लगा देना, तो बहुत ज़्यादा मेरे लिए बहुत ज़्यादा धन्यवाद हो जाएगा, क्योंकि आपके ही प्रोत्साहन से जैसे जैसे व्यू आएंगे मैं और ज़्यादा नॉलेज आपको शेयर करने की कोशिश करूंगा। आगे मेरी कोशिश है कि मैं एक दिन में दो वीडियोस लाऊं। एक वीडियो में मैं आपको थियोरेटिकल टॉपिक्स पे पढ़ाऊं कि ये टॉपिक्स है, इसको इस तरीके से सब्जेक्ट वाइज स्टार्ट करने की सोच रहा हूँ, बट वो मैं बिना बिना टेन के सब्सक्राइबर के नहीं कर पाऊंगा क्योंकि बहुत मेहनत लगती है और साथ ही साथ ऑफिस भी मेंटेन करना, हर काम मेंटेन करने में बहुत ज़्यादा हालत ख़राब होती है। हमारे पास इतना भी टाइम नहीं होता कि हम थोड़ा सा एक्सरसाइज कर पाएँ, फिर भी कोशिश करते हैं डेली हम मैं कम से कम आधे घंटे जरूर एक्सरसाइज करने जाता हूँ। तो मेरी कोशिश यही कि कम से कम अगर हम एक्टिव नहीं रहेंगे तो हम आपको एक्टिवेट कैसे कर पाएंगे। आपको एक्टिवेट करने के लिए मुझे खुद को एक्टिवेट करना पड़ता है, बस इसके लिए मैं एक्सरसाइज करता हूँ और थोड़ा बहुत जो भी नॉलेज मेरे पास है आप तक साझा करने की कोशिश करता हूँ। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।